नमस्कार मित्रों, om shakti tv में आपका स्वागत है। जीवन में प्रत्येक व्यक्ति मंगल मांगता है, मंगल, सुंदर कार्य, सुंदर जीवन, सुखी जीवन, मंगल हो हमारे यहां जीवन में। कैसे होगा मंगल? आप लोग सुधी वक्ताजन हैं, आप सब लोग जानते हैं कि मंगल तो तभी होगा जब कलह नहीं होगी। मंगल तब होगा जब जीवन में अशांति नहीं होगी। मंगल तब होगा जब जीवन में एकाग्र भाव आएगा। और मंगल तब होगा जब परब्रह्म परमात्मा परमेश्वर का हम स्मरण करेंगे। मंगल भवन, क्योंकि वो परमात्मा ही तो मंगल का भवन है, वो परमात्मा ही तो मंगल करता है, वो परमात्मा तो ही मंगल का कारण है। हमारी दृष्टि में मंगल कैसे होगा, हम किस प्रकार से कौन सा मंगल चाहते हैं? मंगल तो वही है जहां से जाकर के जीवन में परमात्मा भक्ति, परमात्मा मोक्ष और साम दाम दंड भेद से दूर होकर के धर्म अर्थ काम मोक्ष की ओर चले हैं, धारयति धर्मा धर्म की ओर चले, तभी तो मंगल होगा जीवन में। हम किस रास्ते पे जा रहे हैं? हम चाहते तो शांति हैं, हम चाहते तो मंगल हैं, हम सुखी होना चाहते हैं, हम कृपान्वित होना चाहते हैं, लेकिन जीवन में मंगल नहीं आ पाता। क्यों नहीं आ पाता? क्योंकि हम कार्य मंगल वाले नहीं करते हैं। मंगल करने के कार्य ये हैं कि जो सदमार्ग बताया गया है, चूंकि सदमार्ग पर चलने से सद शिक्षा मिलती है और सद शिक्षा मिलने से सदगृहस्थ बनता है और सदगृहस्थ बनता है सदबुद्धि आती है और सदबुद्धि आने के बाद में ही वो उसको मार्ग मिलता है जिस पर चलने से परब्रह्म परमात्मा की प्राप्ति होती है। मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ ध्वजा और मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनो हरि। तब मंगल होगा ना। कैसे आप मंगल सोचोगे, कैसे आप मंगल प्राप्त करोगे? भगवती की अर्चना करें, क्योंकि मंगल तो सभी देने के लिए तैयार बैठे हैं। भगवान विष्णु मंगलम भगवान विष्णु। अगर भगवती की अर्चना करें तो सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते।
सभी लोग मंगल देने के लिए थे, लेकिन हमारा पात्र है, पात्र कैसा है, हम कितना मंगल, हम कितना वो उनकी कृपा को कृपान्वित होकर के ले सकते हैं, क्योंकि ये छे, ये जो हमारा शरीर है पंचभौतिक शरीर, ये पंचभौतिक शरीर में ज्ञानेंद्रियां, कर्मेंद्रियां, ये सब हमें भटकाती रहती हैं, भुलाती रहती हैं, और इनका मन चंचल होकर के चारों ओर घूमता रहता है। तो कैसे मंगल आएगा? जब आप कंफ्यूज्ड होंगे तो मंगल नहीं आएगा, क्योंकि आप विश्वास नहीं कर पाएंगे। और विश्वास पहली परिणति है। भवानी शंकरौ वंदे श्रद्धा विश्वास रूपिणौ, याभ्यां विना न पश्यन्ति सिद्धा स्वांतस्थमीश्वरम। श्रद्धा और विश्वास मंगल के मुख्य कारण है। जब हमारे हृदय में श्रद्धा होगी, जब हमारे हृदय में विश्वास होगा, श्रद्धा का मतलब क्या हुआ? श्रद्धा का मतलब हमने परमा-, परब्रह्म परमात्मा पर जब एक छत्र रूप, एक, एक सत रूप से उन पर विश्वास, उन पे, उन पे सब कुछ अपना सौंप दिया है, हमारी श्रद्धा है, जाही विधि राखे राम वाही विधि रहिए। अब सौंप दिया इस जीवन का सब भार तुम्हारे हाथों में है, जीत तुम्हारे हाथों में और हार तुम्हारे हाथों में। ये श्रद्धा है। और विश्वास, विश्वास एक यही कर सकते और कुछ नहीं कर सकते। विश्वास डिगता नहीं कभी। विश्वास, अगर आपने परमात्मा पे विश्वास कर लिया तो बहुत से कष्ट आएंगे, बहुत से झंझावात आएंगे, बहुत से दुख आएंगे, आपको डिगाने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपका विश्वास सुदृढ़ है तो आप कहीं नहीं जा सकते। भगवती भगवान शिव विश्वास के रूप हैं और भगवती पार्वती श्रद्धा स्वरूपा है। कैसा विश्वास? धर्म से समन्वित होकर के जीवन में जब श्रद्धा और विश्वास को धारण करके अपने मार्ग के पथ के कंटकाकीर्ण पथ के सारे कांटे हटाते हुए अपने जीवन को उस ओर ले जाना, क्योंकि पहले दुख मिलेगा। राम की भक्ति करने में, कृष्ण की भक्ति करने में, देव की भक्ति करने में, भक्ति मार्ग पर चलने में, श्रद्धा मार्ग पर चलने में पहले दुख होगा, बाद में सुख मिलेगा। लेकिन अन्यायपूर्ण मार्ग पर चलने में, अहिंसापूर्ण मार्ग चलने में, स्वार्थपूर्ण मार्ग चलने में पहले सुख होगा, बाद में दुख होगा। इसलिए मंगल हमारे जीवन में कैसे होगा? मंगल तो तभी होगा जब भक्ति होगी। मंगल तब होगा जब जीवन में विश्वास होगा। मंगल तब होगा जब श्रद्धा होगी। और वो मंगल वैराग्य का मंगल होगा। वो वैराग्य, वो मंगल बहुत कुछ चाहिए नहीं, जाको कछु नहीं चाहिए सोई सहंसा।
आप घोड़ा मांगो, आप गाड़ी मांगो, आप बैल मांगो, आप महल मांगो, आप दुकान मांगो, आप मकान, ये सब अपने आप मिलेगा। अगर आप मांगने लगे तो मंगल नहीं होगा, क्योंकि आपका ध्यान मंगल नहीं, मंगल पे नहीं होगा, आपका ध्यान तो उन चीजों में होगा। और जबकि मंगल कहता है, मंगल कब आएगा? जब ध्यान तुम्हारा परमात्मा के चरणों में होगा। अगर आपको मंगल चाहिए, अपना जीवन मंगलमय चाहिए, अगर अपना जीवन सुखमय चाहिए, तो अपना पूरा संपूर्ण ध्यान परमात्मा के चरणों में लगा करके और जिस प्रकार से मार्ग बताया गया उस पर चलने से ही सुंदर जीवन बनेगा, सुंदर हृदय बनेगा, सदपथ मिलेगा, सदविद्या मिलेगी, सदगृहस्थ बनेंगे और तब सदमार्ग पर चलते हुए आपका जीवन मंगलमय हो जाएगा। धन्यवाद, नमस्कार।